बॉनिंग इस्टूडेंट्स तूडेविश्ट्र एंट्स चेप्टर, चैप्टर एंट्स चैप्टर 4 जोत्व, इसके पहले आपनी चैप्टर 3 मेंदेख रहाता कि हमारे कम्पुटर के कितने में PARTS होते हैं और उसका क्या अगर होता है उसे पर आप जाते हैं कि क्या था मॉनिटर, कीबोड, माउस और सिर्ली उसी का एक पार्ट्स जो है वो हमारे क्या है कीबोड है इस चैप्टर में हम कीबोड के बारे में देखेंगे आप पर लिखने के लिए क्या करते हैं अगर आप छोटी है तो आप स्टाटिंग में पैंसल से लिखते हैं फिर जब आप बड़े होते हैं तो आप नोट बूक पर किससे लिखते हैं? पैंसल लिखते हैं इस तरह से थीक इसी प्रकार से वी यूजर कीबोड को टाइप लेडर्स नमबर या सिंबल और कम्प्यूटर इसी तरह से हम कीबोड पर लिखने के लिए क्या करते हैं? कीबोड पर लेडर को टाइप करने के लिए नमबर लिपने के लिए या किसे सिंबर को लिपने के लिए कंपुटर पे हम किसका यूज़ करते हैं कीज़ करते हैं इस आपने कीबोर्ड को देखा होगा उसमें कई तरह के डिफरेंट कीज होते हैं कुछ अलफाबेटिकल कीज होते हैं जिसमें alphabets सिखे होते हैं, कुछ number keys होती है, कुछ function ही होती है, control, shift, इस तरह से काफ़ी सारी keys होती है यह हमाँ पर आपको keyboard दिखाएगा है, जिसमें different types के क्या होते हैं, keys होते हैं जैके Q, W, E, F, A, S, D, यह क्या होते हैं, इसे हम क्या कहते हैं, alphabetical keys और आप सभी जानते हैं, alphabets में क्या लेटर होते हैं, 26 लेटर होते हैं अब देखें यहाँ पर 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0 यह सभी क्या हैं, नमबर है, आपको next में बढ़ाया गया होगा प्रीविज क्यास पे तो इसे हम क्या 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 क्याते हैं, नमबर जीज क्याते हैं यहाँ अबर एक बटन है, जिसके बैक स्पेस रिखा होगा है, यह कौन सा बटन होते हैं, रैक स्पेस का इसके बार हम क्या करते हैं, करसर के जो लेटर साइड की चीज होती है, उसे हम डिलीच करते हैं इसी तरह से देखे हैं आपने डिलीच बटन है इसके तुरा आप करसर के राइट साइड की चीज़ों को क्या करते हैं डिलीच करते हैं यह जो एक बड़ा सा बटन आपको दिखाई ज़ा एकनी बोर्ट में यह कौन सा बटन है इस पेस बड़ा बटन है जिसका यूद दो लेटर्स के बीच में दो लेटर्स या दो वर्ड के बीच में स्पेस देने के लिए किया जाता है यह देखें इंटर्पी है इंटर्पी के दोरा क्या होता है हम नीचे वाली लाइंग पर जितनी बार आप प्रेस करते हैं हमारा करसर नीचे की तरफ या होता है इसे हम एरोगी कहते हैं यह अब डाउन राइट और लेट एरोगी होती है जिसका यूज करसर को राइट लेट आप या डाउन पराने में किया जाता है है तरफ सर्सें करता है कि इसे की किया पया प्रेसी की की लिखता है या हमारे अलफाबेट चोच यहां पहुत हैं यह हमारे अलफाबेट जोधा य। सब्चित लाइब इनकर की इस बार की यह अलपएट सीज है अलपएट सीज के ऊपर आपके नमर भी है इसमें और यह सबी जो कीज होती है इसमें नमबर की जबाइट आपके उपर और दूसरे इस तरह देखिए 1, 4, 2, 3, 5, 6, 7, 8 इस तरह से रहा है और भी नमबर की जाती कीबोर्ट पर दिया जाता है चाहिए हमारा टॉपिक है यूजिंग दॉप कीबोर्ट वी प्रेस अपकी ओन दॉप कीबोर्ट कुट टाइप हम कीबोर्ट की कीज को प्रेस करके क्या करते हैं टाइप करते हैं लेडर्स को वी कें सी वट एफर टाइप उन दॉपिक होता है जब देखे हम यहाँ पर टाइप के जारा है चीदो को तो राइप कीबोर्ट की निदूर्ट हो रही है जिसे हम आई बिंग कहते हैं यह किस से आती है जिसे हम परसर भी कहते हैं यह माउस होता है हमारा This is called the person जिसे हम परसर कहते हैं Next हमारी की है alphabet T's There are 26 alphabet T's on the keyboard आप सभी ने आप सभी जानते हैं कि English में 26 alphabets होती है जिसे तरह हमारे keyboard को भी 26 alphabets होते हैं We use alphabet writer to type letters Alpha के वैट T's का use क्या होता है? Letters को type करने में किया जाता है To type the word games, press the key अब देखिए अगर हमें games को type करने हैं तो फॉन को प्रेस को प्रेस करेंगे G A M E S हम one by one एक की को प्रेस करेंगे तो हम games अपने मॉनिटर पे लिख सकते हैं Next है हमारा Cool tip Press a key only once to type a letter Do not keep the key pressed This will type the same letter many times अब देखिए अगर आप किसी letter को एक बार प्रेस करते हैं तो बोलेट से एक बार लिखा जाएगा और अगर आप किसी letter को कई बार लिखना चाहते तो उन्हें क्या करना होगा उसे बार बार प्रेस करते हैं नमबर कीज, there are 10 नमबर कीज on the keyboard, कीबोर्ड पर अभियमने आपको दिखाया था 10 नमबर होते हैं, 1 to 9 और उसके बाद क्या होता है, 0 होता है, इनी बेसिस नमबर के बेस पर हम सभी किसी नमबर को क्या करते हैं, बना सकते हैं, इसे बाद हमें आपको बताया था, कि नीचे बाद है, इस बाद है, इस बाद हमें आपको बताया था, आपके बटम में एक लबनी सी बटम थी जिसे हम क्या कहते हैं? इस्पेस बार रहते हैं We use the space bar to give blank space between words Space bar key का use क्या होता है? जब हमें दो शब्रों के बीच में space देना होता है तो हम space bar key को क्या करते हैं? First letter लिखा, फिर space bar key को प्रेस किया Second letter लिखा This key is the longest key of the keyboard और ये keyboard key सबसे लंबी key होती है Two time, my mother with a space between the two words Press the key अब दिखें जैसे हमें my mother लिखना है तो हम माइ इतने के बार रहा करेंगे Space bar key को प्रेस करेंगे फिर उसके बार रहा को लिखेंगे Inter key We use the inter key to move the cursor to the next line Inter key का यूज हम करते है जब हम अपनी cursor को next line पर move कराना जाते है Two time, bus and car in different line Press the keys अब देखें हम इसका यूज कैसे करते है यहां पर देखें, आपने bus लिखा, अपने bus लिखा, बस के बार उन्ने इंपर्टी को प्रेस करते हैं तो देखें क्या रहा है हमारा परसर नीचे हाली नाइन पर आ जा रहा है तो इस तरह से हम क्या करते हैं इंटर्टी के दारा हमारा करसर नीचे हाली नाइन को बढ़ता है यह हमने आपको दिखाया था नेच्स्ट हमारा टॉपिक है एरो की There are four arrow keys on the keyboard कीबोड पर four arrow keys होती है We use the arrow keys to move the cursor up, down, left and right of the monitor और arrow keys का यूज़ करके हम cursor को क्या करती है देखें Right, Left, Up and Down cursor को move कराती है इसमें देखेंगी arrow keys बनाई देखें इस arrow key को आप सभी को अपनी copy में draw बना है देखेंगे राइट arrow key है Right arrow key move the cursor to the right जब आप Right arrow key को प्रेस करते हैं तो हमारा cursor right side move होता है ये Left है Left arrow key move the cursor to the left Left arrow key के दौरा cursor left की तरफ move करता है Up, Up arrow key move the cursor up जब आप arrow key को प्रेस करते हैं तो हमारा cursor उपर की तरफ move करता है और जब आप डाउन एल्पी को प्रेस करते हैं तो कर्सर हमारा नीचे की तरफ भूप करता है राइप नमिसिंग लेटर्स तो कम्लीट देमिलिंग्स और यहां पर देखें आप सभी को पीज के लेटर्स कुछ दिये गए हैं और कुछ मिसिंग लेटर है इसे सब्सक्राइब को क्यों सब्खें भूप में फिल करना है है और सेतले सथ लाइन की करना है फर्स्ट है देखें bastard पीस का अलफअबत इंग H is B E T Alphabet सेक्ट कौन सब रहा है ARO A double R A arrow 30 number N U U B E A 4 त है इंटर E N T E A इंटर 5 त है स्पेस S P A C स्पेस B A A स्पेस बार स्पेस बार नेक्स्ट की है back space key next key अब हीं आपको बताया था अब आप इसे देखेंकिए यहाँ आपको लिखाया गया है अब कर्सर की जब हमें लेफ्ठ ये कर्सर का राइट है और ये कर्सर का लेफं मगर किसी वर्ट ना क्या है ये राइट और ये लट अब हम अगर करसर की लख जाएट की चीज़ को रिलीज कर जाने है तो हम कैसे करेंगे बैंच स्पेस की कॉंप्रेस करें तो देखिए फिर से समझे ये इस तरह का प्रसेसर की लेटर है ये करसर की राइट है और करसर की लेख को उसलेटर है ? डगाटीक वर्ट है अपनेगे से मिच मिच करना है जा हम डाइक डेवर्ट को प्रस कर देखिए तो आपने देखा यह यह पर वर्ट हाजता ऊब डिलीज हो गया यानि बैकश्य की कि के दिवारा हां करसर के लेफट साइड की चीज़ को डिलीट करते हैं पॉर एजांपर तु करेंट इना स्पैलिंग और फुटबॉल मानुजी कि आपने को एक स्पैलिंग रिखी है फुटबॉल उसे करेंट करना है इसे आप देखिए फुटबॉल के स्पैलिंग क्या होती है अब आप यहां पर क्या हुआ यह गलत लेटर लिखा गया है तो हम क्या करेंगे यहां पर मौस से क्लिप करेंगे और बैट इसके स्पैस को प्रेस करेंगे और यह टाइप करेंगे टी तो इससे क्या हुआ हमारी फुटबॉल की स्पैलिक सही हो गई देखेंगे यह चीज़िया आपको बताएगे यह प्रेस दा कर्सर आफ्र की डी के बाद कर्सर को देलाना है जैसा भी हम लाएक है फिर बैट इसके स्पैस को प्रेस करेंगे और फिर क्या करेंगे दी लेटर को टाइप कर देंगे इससाइर टॉपीक है दीलीट के इन दीलीट रिए के लिए याइरालीट के लिए हम कांस की का शिर्दी की का देलीट की का For example, to correct the spelling of the football, press the cursor, देखे, अभी आपने football की जो गलत spelling देखी थी, उसे आपने अभी backspace टीके द्वारा बीच गया था, अब देखेंगे कि हम उसे डीच के द्वारा भी कैसे रेस कर सकते हैं, फुटबॉल की गलत spelling है, अब हम क्या करेंगे, करसर को डीके क्या करने हैं आपे, देखे, अभी इसके पहले हैं, जब हमें फुटबॉल को backspace की के द्वारा सही करने हैं, तो करसर को क्या क्या करने हैं, आपी यहांने करसर को डीके पीछे रखना हैं, आप इसके बार मां delete की को प्रेस करेंगे, देखे, delete की हमें प्रेस करेंगे तो करसर की राइट साइब सीजबी हो गई, आपनो type करदेगे डीक, तो यह क्या हो गया? फुटबॉल हो गया, इसे आप ए पुदबॉल हो गया, है आप देखे हैं हम delete की को press करेंगे तो क्या हुखा यह टो विधी के तुर आए है कि नहीं कि तो डिट की के नवारा हम करसर के right side की चीज़ों को delete या erase करने में लिपस करते हैं प्रेस के पहले आपको करसर को लाना है जैसे बहुता है तो भी ठीक को प्रेस करेंगे और फिर टारी कर देंगे भी तो हाई कौन सा लेटर अपसरी हो जाएगा फूटबॉल इस तरह से बिटा आप सबीगा चैप्टर फूर का एक्स्प्रेशन फिनिश होता है इसके साथ ही साथ आपको फर्स्ट रहुनी जो जैट करते हैं भी कम्प्लीट होते हैं अगर आपको इस चैप्टर से बिलेटर कोई भी डाउट है तो आपको प्लेट बॉक्स में सेट कर दीजेगा इस चैप्टर में आप सभी को एरो की, स्पेस बार की, डिलीट की, बैग स्पेस की ये फोर इस को आपको अपनी कॉपी में बनाना है और शो करना है